आप आइनिक बॉंडिंग आइनिक बॉंडिंग की कौन कौन सी कंडिशन है उसे हम देखेंगे और इसके पहले केमिकल बॉंडिंग के पहले वीडियो में हमने आपको सिखाया था आइनिक बॉंड बनता कैसे है बिट्विन मेटल एंड नान मेटल जिसमें एक इलेक्टान को क करिए केमिकल बॉंडिंग पीसी गुर्प कोचिंग वाला उसे देख लीजिए अब यह स्टार्ट करते हैं कंडिशन आप आइनिक बॉंडिंग आइनिक बॉंड बनाने की तीन कंडिशन बच्चों होती हैं सबसे पहली कंडिशन आइनाइजेस्टन एनर्जी आप मेटल आइ कि आइनिक बॉंड बना रहे तो मेटल और नानमेटल दोनों चाहिए तो मेटल की आइनाइजेस्टन एनर्जी शुड बी लो यानि आइनाइजेस्टन का कम होना चाहिए जिससे मेटल के बाइलेन से इलेक्ट्रान आसानी से निकल सके सब्सक्राइब हमारे पास कोई मेटल है और इस मेटल से हमने कोई इलेक्टरन निकाला तो इलेक्टरन निकलेगा तिसको आ जाएगा पॉश्टिफ चार्च और इसके लिए डेल्टा-एज की वैलू क्या आएगी पॉश्टिफ क्योंकि एनर्जी दे रहे हैं एनर्जी आँंगे तो डेल्टा-एज क्या हो जाएगा पॉश्टिफ हो जाएगा तो यह जो हो रहा है यह कम होना चाहिए यानि प्लक्र सब्सक्राइगा यह नान मेटल को उतने आसानी से उतने जादा थेजी से खीचेगा तो आईन ऐसे इनर्जी मेटल का कम से कम होना रहे तो सके अच्छा सफ्म च factual कि आटीक में Какने के लिए उतना अच्छा रहे युराय करती ग्जाद सब्सक्राइब आइनिक बॉंड बनने के लिए उतना ज्यादा अच्छा रहेगा यानि इलेक्टान फिंटी आफ नान मेटल शूड भी हाई शूड भी हाई ज्यादा से ज्यादा रहे सपोच करिए हमारे पास कोई नान मेटल है X इसमें हमने एक इलेक्टान डाल दिया प्लस कर रहे हैं तो यह हो जाएगा X- इसके लिए डेल्टा H की वैलू क्या आएगी निगेटिव यही क्या है इलेक्टान फिंटी तो इस इलेक्टान फिंटी की वैलू जादा से जादा रहे जितना जादा निगेटिव चार्ज आएगा उतना ही जल्दी से यह पॉस्टिव इसको अपने तरफ खीच पाएगा इसलिए कहा जाता है मेटल की आएग्टान फिंटी जादा से जादा हो किसी भी आएग्टिव बॉंड बनने के लिए किसी कंडिशन के लाइटिस एनर्जी आफ कंपाउंड किसी कंपाउंड की लाइटिस एनर्जी हाई होनी चाहिए सुड भी हाई ज्यादा से ज्यादा लाइटिस एनर्जी रहे तो आइनिक बॉंड बनना ज्यादा अच्छा रहेगा सबच करिए हमारे पास कोई गैस्वा स्मोल कैटायन के हैं गैस्वा थैuction world k बोर कोई गैस्वा स्मारे मैं टाथ मतमे और जब कंडनगेः Кंपाईन Shank 바꿽 एक मोब और मॉल आएनिक सॉलिड बनाएंगा मन गया मेक्स और यह क्या है फॉल लिएरूंड है कीतना है वराण इस दवरानग्यन के इनेक्रिये यही क्या है लैटीस टेनर्जी और इस लैटीस टेनर्जी की बैदू जितना ज्यादा रहेगा आइनिक बांड बनने की संभावना उतनी ज्यादा होगी तो पर बाइनिक बनने की क्यों तीनहीं सब्सक्राइज़की आप मेटल सूड़ फिलो electron affinity of non-metal should be high and lattice energy of compound should be high अगर यह तिन condition रहेगा तो बहुत आसानी से ionic bond बन जाएगा